अब देखो, अब हम कवर करेंगे Projectile motion यानी प्रक्षेप्य गति। तो Projectile motion को सीखने के लिए कुछ आपको मुझे फंडामेंटल्स बताना नेसेसरी है, कुछ टर्मिनोलॉजी बताना जरूरी है, वो स्टार्टिंग में मेंशन्ड है। अगर आपको चीजें अच्छे से सीखनी है तो वो आना जरूरी है। क्लियर है ना? तो देखो, Projectile motion, पहली बात तो ये टू डायमेंशनल मोशन होता है, यानी टू डी, यानी द्विमितीय मोशन होता है। दूसरी चीज, अगर आपको Projectile motion के जितने भी कॉन्सेप्ट मैं यहां सिखाऊंगा वो सभी एयर रेजिस्टेंस को नेग्लेक्टेड रखते हुए आपको मुझे सिखाने हैं, यानी neglected the effect of wind as well as neglected the effect of air resistance. इसी बेस पर मुझे आपको Projectile motion के फंडे या कॉन्सेप्ट सिखाने हैं। क्लियर है? तो देखो, Projectile motion का वास्तव में मीनिंग क्या है मैं आपको इस पूरे लेक्चर के अंदर कवर करूंगा। ठीक है, तो देखो, मान के चलो ये जो मेरे पास एक एम मास की बॉडी है या एक नेग्लिजिबल मास की बॉडी है, या बॉल बोलूं मैं, एम मास की एक बॉल है, और इस एम मास की बॉल को मैं वर्टिकल डायरेक्शन में, यानी ऊर्ध्वाधर दिशा, यानी वर्टिकल डायरेक्शन में ऊपर की तरफ थ्रो करता हूं, फेंकता हूं। तो अगर मैं इसको फेंकता हूं तो नीचे आ गई, तो मोशन एक ही डायरेक्शन में हुआ, तो इसको हम क्या बोलते हैं, मोशन इन स्ट्रेट लाइन, यानी या मोशन इन वन डायमेंशन। अगर मैं इसी बॉल को, एम मास की बॉल को हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में थ्रो करूं तो, तो एक ही डायरेक्शन में तो मोशन हुआ, तो इसे हम क्या बोलेंगे, motion in straight line. Clear है ना? तो कहने का मीनिंग क्या है कि बॉल को आप वर्टिकल डायरेक्शन में थ्रो करो या बॉल को आप हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में थ्रो करो, ये सभी मोशन क्या है, मोशन इन स्ट्रेट लाइन है, सरल रेखा में गति। लेकिन ना तो मोशन स्ट्रेट लाइन में हो, ना मोशन वर्टिकल डायरेक्शन में हो, ठीक है, तो वो मोशन इन दोनों के बीच में हो, उस मोशन को हम कहते हैं Projectile motion. ना तो मोशन हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में हो, ना मोशन वर्टिकल डायरेक्शन में हो, मोशन इन दोनों के जस्ट बीच में हो। क्लियर है? इनके बीच में कहीं हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल के बीच में वो जो मोशन है, मोशन क्या कहलाएगा, Projectile motion. ठीक है, तो ये चीज मैं आपको ग्राफ से समझाता हूं और स्टार्टिंग में आपको मैं टर्मिनोलॉजी सिखाऊंगा, कौन-कौन सी टर्म को हम क्या कहते हैं, क्या नहीं कहते हैं। ठीक है, तो वो जरूर ध्यान से देखिएगा। देखो, ये मेरे पास एक्स एक्सिस है, क्लियर है, और ये मेरे पास वाई एक्सिस है।
ये एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस, और मैं एक ऑब्जेक्ट को, एक एम मास की बॉल को यू वेलोसिटी से थ्रो कर रहा हूं, यू, क्लियर है ना, इसकी वेलोसिटी कितनी है यू, इससे मैं इसको थ्रो कर रहा हूं। अब देखो ये जो पाथ बनाएगी, जब मैं इसको इस तरीके से थ्रो करूंगा इन दोनों के बीच में, हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन और वर्टिकल डायरेक्शन के जस्ट बीच में, कहीं भी यहां इन दोनों के बीच में अगर मैं इसको थ्रो करता हूं तो कुछ इस तरीके का पाथ बनाती है, इस तरीके का ये पाथ बनाती है। क्लियर है? तो ये जो पाथ है वो किसकी वजह से बन रहा है? वो बन रहा है ग्रेविटी फोर्स की वजह से। यानी देखो ऊपर, ऊपर से नीचे की तरफ कौन लग रहा होगा इस गेंद पर, क्या लग रहा होगा? जी। अगर ये बॉल है और ये बॉल यहां पे है तो इसको नीचे की तरफ कौन लेके आ रहा होगा? भाई मैंने तो फेंका तो इस तरीके से था, लेकिन आ कहां गई वो? यहां। तो इस गेंद पर कौन फोर्स लगा रहा होगा? ऊपर से नीचे जी तो लगा रहा होगा, यानी इस पॉइंट पर पहुंच गई, मान के चलो अब यहां, तो यहां अब कौन लगा रहा होगा इस पर फोर्स? ग्रेविटी डाउनवर्ड डायरेक्शन में। सेम कंडीशन यहां आ गई तो अब इसको और नीचे, ठीक है, अब यहां आ गई तो इसको और नीचे की तरफ ला रहा होगा और एक टाइम बाद इसको ये अर्थ पे ले आएगा। ये कंडीशन रही होगी। तो इस बॉल को नीचे की तरफ कौन लेके आ रहा है? ग्रेविटी फोर्स। क्लियर है? तो बहुत इंपॉर्टेंट कंडीशन के ग्रेविटी फोर्स की वजह से ही Projectile motion पॉसिबल होता है, पहली बात तो ये। और देखो ये जो पाथ है, ये जो रास्ता है, इस पाथ को हम बोलते हैं ट्रेजेक्टरी पाथ, ट्रेजेक्टरी पाथ यानी, और इसका दूसरा नाम होता है पैराबोलिक पाथ, पैराबोलिक पाथ या सिंपल प्रक्षेप्य पथ बोल सकते हैं, या हम इसको परवलयाकार पथ भी बोल सकते हैं, परवलयाकार पथ, या हम इसको प्रक्षेप्य पथ भी बोल सकते हैं, प्रक्षेप्य पथ। ये जो पाथ है ये वाला इस तरीके से, इस पाथ का नाम होता है ट्रेजेक्टरी पाथ या पैराबोलिक पाथ। अब कुछ टर्मिनोलॉजी है वो सीखो और आगे के कॉन्सेप्ट में इसी के अंदर एक्सप्लेन करूंगा। पहले टर्मिनोलॉजी सीखो कि जो जो चीजें हमें, जो जो नाम, जो जो वर्ड हमें सीखना नेसेसरी है, किसे क्या कहते हैं। ये जो यू स्पीड है, ठीक है, इस स्पीड को हम बोलते हैं, इस वेलोसिटी को हम बोलते हैं वेलोसिटी ऑफ प्रोजेक्शन। क्या बोलते हैं हम इसको? वेलोसिटी ऑफ प्रोजेक्शन। जिस स्पीड से, जिस वेलोसिटी से हमने इस बॉल को थ्रो किया है उसको बोलते हैं हम वेलोसिटी ऑफ प्रोजेक्शन, यानी प्रक्षेप्य गति। और जिस एंगल से, मान के चलिए बॉल इस सरफेस, इस हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन के साथ, हॉरिजॉन्टल सरफेस के साथ एंगल क्या बना रही है? थीटा।
किसी थीटा एंगल से इसको हम थ्रो कर रहे हैं, तो जो एंगल है थीटा है, इसको हम क्या बोलते हैं? एंगल ऑफ प्रोजेक्शन। क्या बोलते हैं इसको हम? एंगल ऑफ प्रोजेक्शन, यानी प्रक्षेप्य कोण। क्लियर है? और जिस पॉइंट से हम इसको थ्रो कर रहे हैं उस पॉइंट को हम क्या बोलते हैं? पॉइंट ऑफ प्रोजेक्शन, यानी प्रक्षेप्य बिंदु। अब देखो, ये जिस पॉइंट से मैंने प्रोजेक्ट किया, फेंका, थ्रो किया, तो एक टाइम बाद आके इस पॉइंट पे आ गया होगा, अर्थ पे आ गया होगा। तो ये जो, ये जो पॉइंट है इसको हम बोलते हैं point of, point of landing, या मैं और इसका दूसरा नाम होता है टारगेट पॉइंट। क्या होता है इसको हम बोलते हैं टारगेट पॉइंट। क्लियर है? इन दोनों के बीच की जो दूरी होती है, यानी, यानी मैं बोल सकता हूं angle of, sorry, point of projection और पॉइंट ऑफ लैंडिंग, यानी ये वाली जो सेपरेशन है, ये वाली, ये वाली जो डिस्टेंस है, इसको हम बोलते हैं हॉरिजॉन्टल रेंज। क्या बोलते हैं इसको हम? Horizontal range, horizontal range. Clear है? अब देखो, ये हो गया हॉरिजॉन्टल रेंज, इसको हिंदी में बोलते हैं हम क्षैतिज परास, क्षैतिज परास। क्लियर है? अब मैंने इस गेंद को यू वेग से, यू वेलोसिटी से थ्रो किया, तो गेंद कितनी देर तक हवा में रही, कितना टाइम लिया इसने हवा में रहते हुए, यानी इस पॉइंट ऑफ प्रोजेक्शन से लेके टारगेट पॉइंट तक पहुंचने में इसके बीच में कहां रही होगी? हवा में रही होगी। तो हवा में जो लिया गया टाइम है, ठीक है, तो उस टाइम को हम बोलते हैं टाइम ऑफ फ्लाइट। क्या बोलते हैं इसको हम? Time of flight. This is time of flight, that is उड्डयन काल। हिंदी में क्या बोलते हैं इसको हम? उड्डयन काल। क्लियर है? ये होता है उड्डयन काल। अब देखो, एक पॉइंट ऐसा रहा होगा कि जिस पॉइंट पर यह गेंद अपनी मैक्सिमम हाइट अटेन करी होगी इसने, और उसके बाद उस हाइट से नीचे की तरफ ड्रॉप होना स्टार्ट हो गई होगी। मैं सारे कॉन्सेप्ट एक्सप्लेन करूंगा, क्या चीज़ें कैसे रही होंगी, लेकिन आपको मुझे अभी सिर्फ टर्मिनोलॉजी सिखानी है, कुछ नेमिंग सिखानी है इस टॉपिक के अंदर। ये जानना बहुत ज़रूरी है कि किसे हम, आ, उड्डयन काल कहते हैं, किसे हम क्षैतिज परास कहते हैं, बेसिक सी नॉलेज होना नेसेसरी है। ठीक है, तो देखो एक ऐसा पॉइंट जरूर रहा होगा जब मैं इसको किसी एंगल से फेंकूंगा, यू वेलोसिटी से अगर मैं इसको फेंकता हूं, ठीक है, तो इसका एक पॉइंट ऐसा रहा होगा जो मैक्सिमम, मैक्सिमम पॉइंट होगा, और उसके बाद एक आना स्टार्ट हो गई होगी, नीचे की तरफ आना स्टार्ट हो गई होगी। उस पॉइंट को हम क्या बोलते हैं, उस पॉइंट से अगर मैं इस ये नीचे वाले पॉइंट को ड्रॉ कर दूं इस तरीके से, तो ये वाला जो पॉइंट है, ठीक है, और ये वाली जो लाइन है मैं इसको बोल सकता हूँ Maximum height, H max. H max का मतलब क्या है? मैक्सिमम हाइट। इस पॉइंट से लेके जो ग्राउंड से सबसे ऊंचा पॉइंट होगा, यानी जो सबसे ऊंची हाइट पर जो गेंद होगी उसे हम क्या बोलते हैं? मैक्सिमम हाइट, अधिकतम ऊंचाई। क्लियर है? अब देखो थोड़ा सा और इंपॉर्टेंट, पॉइंट ऑफ प्रोजेक्शन से मैक्सिमम पॉइंट तक जो सबसे ऊंचा है ग्राउंड से पॉइंट, यहां तक पहुंचने में जो टाइम लगा है बॉल को, उस टाइम को हम बोलते हैं टाइम ऑफ असेंट, यानी चढ़ान काल। क्लियर है? यानी ये वाला टाइम, यानी यहां से यहां तक, इसे हम बोलते हैं टाइम ऑफ असेंट। क्लियर है? टाइम ऑफ असेंट, चढ़ान काल, जिसे हम बोलते हैं टी ए के नाम से। क्लियर? अब देखो, अब मैक्सिमम हाइट वाले पॉइंट से और टारगेट पॉइंट तक जो टाइम लगा होगा बॉल को आने में, उस टाइम को हम बोलते हैं टाइम ऑफ डिसेंट, उतार काल। क्लियर है? तो ये वाला जो पॉइंट है वो कहलाता है टाइम ऑफ डिसेंट, यानी उतार काल, दैट इज टी डी। एक अमेजिंग बात क्या है कि बॉल को पॉइंट ऑफ प्रोजेक्शन से इस मैक्सिमम हाइट वाले पॉइंट तक पहुंचने में जितना टाइम लगा होगा और इस मैक्सिमम पॉइंट वाले पॉइंट से पॉइंट ऑफ लैंडिंग तक जो टाइम लगा होगा वो दोनों इक्वल होते हैं। मतलब मैं बोल सकता हूं कि टाइम ऑफ असेंट बराबर टाइम ऑफ असेंट डिसेंट। बॉल को पॉइंट ऑफ प्रोजेक्शन से यहां तक पहुंचने में लगा टाइम और यहां से यानी टारगेट पॉइंट तक पहुंचने में लगा टाइम दोनों इक्वल होते हैं। क्लियर है? और मैं इसको किससे नोट कर देता हूं? स्मॉल टी से। क्लियर? और मैंने आपको अभी क्या बताया था कि पॉइंट ऑफ प्रोजेक्शन से लेके इस टारगेट पॉइंट तक के बीच में हवा जो गेंद में रही, जो गेंद जितनी देर तक इस हवा में रही है वो जो टाइम है उसको हम क्या बोल रहे थे? टाइम ऑफ फ्लाइट। तो मैं टाइम ऑफ फ्लाइट को क्या बोल सकता हूं? कैपिटल टी बराबर यहां से यहां तक का टाइम प्लस यहां से यहां तक का टाइम, दोनों को क्या कर दो ऐड। तो time of ascent plus time of descent, ये भी टी ये भी टी, तो क्या हो जाएगा टू टी। तो ऑब्वियस ही बात है, ये आप ध्यान रखना, मैं भी आपको यहाँ फॉर्मूला भी कैलकुलेट करके दूंगा कि टाइम ऑफ फ्लाइट का फॉर्मूला क्या है। लेकिन यहां से देखो टी बराबर क्या आ गया टू टी। अगर मैं टाइम ऑफ असेंट निकाल देता हूं तो मुझे मेरा फॉर्मूला टाइम ऑफ फ्लाइट का मिल जाएगा, क्योंकि टाइम ऑफ असेंट और टाइम ऑफ डिसेंट क्या है, इक्वल होते हैं। क्लियर है? तो ये चीजें आप नोट करो, इसके बाद मुझे और चीजें अभी आपको एक्सप्लेन करनी है।
अब देखो, अब मुझे आपको यहाँ पे कवर करना है कि मैक्सिमम पॉइंट, यानी ये जो बॉल है यू वेलोसिटी में, यू वेलोसिटी से मैंने जो प्रोजेक्ट की है, थ्रो की है, वो एक इसका एक ऐसा पॉइंट जरूर होगा जिस पर ये मैक्सिमम हाइट अटेन की होगी। तो उस पॉइंट पर वेलोसिटी कितनी होगी, हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी और वर्टिकल वेलोसिटी, ये चीजें मुझे आपको एक्सप्लेन करनी है, ठीक है। तो देखो, पहली बात तो अगर मैं किसी ऑब्जेक्ट को, एम मास के ऑब्जेक्ट को यू वेलोसिटी से थ्रो कर रहा हूं तो वो दो मोशन कर रहा है, एक तो हॉरिजॉन्टल मोशन और एक वर्टिकल मोशन। यानी हॉरिजॉन्टल मोशन जो एक्स एक्सिस डायरेक्शन में है, वर्टिकल मोशन मतलब जो वाई डायरेक्शन में है। क्लियर है? तो देखो, इस यू के दो कंपोनेंट होते हैं। अगर आप किसी एंगल थीटा से किसी बॉडी को थ्रो करो तो उसके दो कंपोनेंट होते हैं, एक तो हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में, एक वर्टिकल डायरेक्शन में। क्लियर है? तो जो हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में जो कंपोनेंट होगा वो होगा यू एक्स, वर्टिकल डायरेक्शन में जो कंपोनेंट होगा वो होगा यू वाई. क्लियर है? और जो यू एक्स है वो किसके बराबर होता है, यू कॉस ऑफ थीटा. और जो वर्टिकल डायरेक्शन में जो कंपोनेंट है यू वाई, ये किसके बराबर होता है, यू साइन ऑफ थीटा. इतनी बात क्लियर है? अब देखो, गेंद को जब मैं थ्रो करूंगा एक ऐसा पॉइंट आएगा जो मैक्सिमम पॉइंट, उस पॉइंट से और ग्राउंड तक के बीच की जो सेपरेशन है, डिस्टेंस है, जो हाइट है, वो मैक्सिमम रही होगी। तो यानी मान के चलो वो ये पॉइंट है, ये वाला पॉइंट है, इस पॉइंट पर गेंद की हाइट सबसे मैक्सिमम रही होगी। तो मैं इस हाइट को बोल सकता हूँ, ग्राउंड से उस पॉइंट तक की हाइट को मैं क्या बोल सकता हूँ, maximum height, H maximum height यानी अधिकतम ऊंचाई, मैक्सिमम हाइट। तो ये मैक्सिमम पॉइंट है, ये वाला पॉइंट। अब देखो आप, बहुत इंपॉर्टेंट कंडीशन, मान के चलो ये जो बॉल है, ये जो बॉल मैं इसको थ्रो कर रहा हूं यू वेलोसिटी से, वो यहां आ गई, यहां पे, तो यू वेलोसिटी से चल रही है, क्लियर है। तो आप देखो इसके दो कंपोनेंट होंगे, एक तो एक्स एक्सिस डायरेक्शन में और एक वाई डायरेक्शन में, क्योंकि अभी ये गेंद ऊपर की तरफ चल रही है, ठीक है। तो ये एक्स एक्सिस डायरेक्शन में कंपोनेंट क्या होगा, यू एक्स, और वाई डायरेक्शन में कंपोनेंट क्या होगा, वी वाई। क्लियर। अब देखो इस पॉइंट पर आ गई, ये मैक्सिमम पॉइंट पर आ गई। इस मैक्सिमम पॉइंट पर आने का मीनिंग क्या है कि अब ये वर्टिकल अपवर्ड, यानी अपवर्ड ऊपर की तरफ, अपवर्ड वर्टिकल वेलोसिटी इस पॉइंट पर मैक्सिमम हो गई यहां। अब इस पॉइंट पर आने के बाद नीचे की तरफ आएगी, मतलब ये हुआ इस पॉइंट पर अपवर्ड वर्टिकल वेलोसिटी जीरो हो गई।
क्योंकि अगर जीरो नहीं होती तो अभी और ऊपर जा रही होती, यानी अब इस पॉइंट से वो कहाँ हो गई, नीचे आना स्टार्ट हो रही है। मतलब इस पॉइंट पर जो वर्टिकल वेलोसिटी है वो क्या है, जीरो। तो वी वाई क्या है, जीरो। लेकिन इस पॉइंट पर क्या आपका हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी है, दैट इज यू एक्स। वो यूँ ही चलता रहेगा, यू एक्स कांस्टेंट होता है, मैं भी आपको एक्सप्लेन करूंगा। तो इस पॉइंट पर जो मैक्सिमम पॉइंट होता है उस पर वर्टिकल वेलोसिटी जीरो होती है, क्योंकि उस पॉइंट के बाद अब गेंद नीचे आना स्टार्ट हो रही है। तो अपवर्ड वर्टिकल वेलोसिटी जो होता है इस पॉइंट पर जीरो होता है। अब आप देखो गेंद मान के चलो अब आ, आ गई आपकी इस पॉइंट पर यहां, ठीक है। तो इसके अभी वही दो कंपोनेंट होंगे, एक तो ये वाला जो कि यू एक्स है जो कि कांस्टेंट है, एक ही डायरेक्शन में मूव करेगा। अब देखो वर्टिकल वेलोसिटी अब कहां जाएगी, डाउनवर्ड डायरेक्शन में, जैसे मैं क्या बोल रहा हूं वी वाई, क्योंकि अब गेंद कहां आ रही है, नीचे की तरफ। तो गेंद जब ऊपर की तरफ जा रही होगी तब वर्टिकल वेलोसिटी जो होगी उसका अपोज कौन कर रहा होगा, acceleration due to gravity, that is minus g. लेकिन नीचे की तरफ आ रही होगी, अब गेंद नीचे की तरफ आ रही है डाउनवर्ड डायरेक्शन में, तब जो वर्टिकल वेलोसिटी वो किसके बराबर होगा, पॉजिटिव जी के बराबर। तो बहुत बहुत इंपॉर्टेंट कंडीशन मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा हूं, इंपॉर्टेंट कंडीशन। पहला तो ये कि जो एक्स एक्सिस यानी एक्स डायरेक्शन मतलब हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन, और दूसरा ये वाई डायरेक्शन मतलब वर्टिकल डायरेक्शन। क्लियर है? उन दोनों केस में देखो, इस केस में यानी एक्स डायरेक्शन में देखो जो यू एक्स है वो क्या है, कांस्टेंट है। क्या है वो, कांस्टेंट है, वो चेंज नहीं हो रहा। आप देखो उसकी डायरेक्शन देखो यू एक्स की, यहां यू, यहां भी यू, यहां भी यू, यहां भी यू। तो जो यू एक्स है वो कांस्टेंट है, वो चेंज नहीं हो रहा। लेकिन आप वी वाई को देखो, आप ऊपर की तरफ यहां जीरो, यहां नीचे की तरफ डाउनवर्ड, ये वर्टिकल अपवर्ड जीरो और डाउनवर्ड, यानी वी वाई जो है वो क्या हो रहा है, चेंज हो रहा है। तो वाई डायरेक्शन में जो वेलोसिटी है वो क्या हो रही है, चेंज हो रही है। क्या हो रही है, चेंज। बहुत इंपॉर्टेंट बात। तो जो एक्स एक्सिस डायरेक्शन में जो वेलोसिटी होती है वो चेंज नहीं होती, वो कांस्टेंट रहती है। वाई डायरेक्शन में जो वेलोसिटी होती है वो चेंज होती है। इसका मतलब ये हुआ कि जहां जो एक्सेलरेशन है, अगर वर्टिकल अपवर्ड डायरेक्शन की बात कर रहे हैं तो नेगेटिव जी के बराबर होगा, डाउनवर्ड डायरेक्शन की बात कर रहे हैं तो पॉजिटिव जी के बराबर होगा। क्लियर है? और यहां जो एक्सेलरेशन होता है वो कितना होता है एक्स एक्सिस डायरेक्शन में, जीरो, क्योंकि अगर वेलोसिटी कांस्टेंट है तो एक्सेलरेशन कितना होगा, जीरो। तो एक्स एक्सिस डायरेक्शन में एक्सेलरेशन कितना होता है, जीरो। क्लियर है बात? तो ये कुछ चीजें इंपॉर्टेंट है। अब देखो, अब मुझे आपको यहां जो कवर करना है वो है time of flight. Clear? Time of flight, वो देखो जो कि मैंने क्या बताया था आपको भी, टाइम ऑफ फ्लाइट को मैं आपको यानी उड़यन काल को मैं कैपिटल टी से रिप्रेजेंट कर रहा था, और ये क्या बताया था, time of descent plus time of ascent, और इसको मैंने क्या माना था टी, तो टी बराबर क्या हो जाता था ये टू टी। क्लियर है? मुझे आपको टाइम ऑफ डिसेंट या टाइम ऑफ असेंट कैलकुलेट करना है, ठीक है। तो जनरली अगर आप देखें, हमें क्योंकि अपने लिए डेरिवेशन तो नहीं करना, लेकिन मैं आपको समझा देता हूँ, नेसेसरी है चीज़ें भी जानना नेसेसरी है, ये कॉन्सेप्चुअल चीज़ें होती हैं और ये जानना नेसेसरी है। वैसे मैं आपको डायरेक्ट लिख रहा हूँ यहाँ पे, फिर आपको एक्सप्लेन करता हूँ। देखो टी की जो वैल्यू होती है टाइम ऑफ असेंट या टाइम ऑफ डिसेंट, उसकी वैल्यू होती है u sine theta by g. क्या होता है, u sine theta by g. तो टाइम ऑफ फ्लाइट कितना आ जाता है, यहाँ टी की जगह पुट कर दो two u sine theta by g. Clear है? तो हवा में जो गेंद रही है उसका जो टाइम निकल के आया वो कितना निकल के आया, two u sine theta by g. देखो ध्यान से, इसको मैं कैसे लेके आया, टी बराबर u sine theta by g. देखो इक्वेशन यूज करो आप फर्स्ट, v बराबर u plus A T. Clear? अब मुझे क्या निकालना है, टाइम ऑफ असेंट निकालना है, यानी यहां से यहां तक का जो टाइम है ये वाला टाइम। क्लियर है? तो मैक्सिमम पॉइंट यानी वर्टिकल वेलोसिटी की मैं बात कर रहा हूं, तो मान के चलो वी वाई और ये यू वाई. क्लियर? तो आप देखो वर्टिकल वेलोसिटी कितनी रही होगी यहां से यहां तक, जीरो, ये तो जीरो हो गया, जीरो। और यू वाई कितना बताया मैंने आपको, u of sine theta, u sine theta. अब गेंद को आप ऊपर की तरफ फेंक रहे हैं तो ए किसके बराबर हो जाएगा, माइनस जी के। अगर गेंद को आप ऊपर की तरफ फेंक रहे हैं तो एक ये किसके बराबर हो जाएगा, माइनस के जी के, तो ये माइनस का जी टी। अब देखो यू, ये माइनस का यू हो जाएगा, यानी ये माइनस, यानी आप ऐसा लिखो u sine theta बराबर ये माइनस का दर चला जाएगा तो कितना आ जाएगा, प्लस का जी टी। क्लियर? और टी बराबर क्या आ गया, u sine theta by g, निकल के आ गया वही। और टाइम ऑफ असेंट और टाइम ऑफ डिसेंट क्या बताए थे मैंने, दोनों इक्वल, यानी पॉइंट ऑफ प्रोजेक्शन से लगा हुआ टाइम इस पॉइंट तक और इस पॉइंट से टारगेट तक लगा हुआ समय, वो दोनों इक्वल होते हैं, that is u sine theta by g. आपको ये भी डायरेक्ट याद रखना है कि टाइम ऑफ असेंट और टाइम ऑफ डिसेंट दोनों कितने होते हैं, u sine theta by g. और टाइम ऑफ फ्लाइट कितना निकल के आ गया, two u sine theta by g. अब देखो, अब मैं आपको यहां कवर करूंगा हॉरिजॉन्टल रेंज यानी क्षैतिज परास, ठीक है। तो मैंने आपको एक्सप्लेन किया था अभी कि पॉइंट ऑफ प्रोजेक्शन और आपका जो लैंडिंग पॉइंट है, टारगेट पॉइंट है, उन के बीच का, इन दोनों पॉइंट के बीच की जो सेपरेशन है, डिस्टेंस है, उसे हम किसके नाम से जानते हैं, हॉरिजॉन्टल रेंज। मैं सिंपल इसको बोलता, बोल सकता हूं आर एच, यानी हॉरिजॉन्टल रेंज, क्षैतिज परास। ये मुझे आपको कैलकुलेट करके देना है, ठीक है। तो देखो यानी यहाँ से यहाँ तक की जो सेपरेशन है, जो डिस्टेंस है, मैं उसको एक्स मान लेता हूँ, ठीक है, और डिस्टेंस एक्स, और डिस्टेंस बराबर क्या होता है, स्पीड इंटू टाइम, और स्पीड कौन सी, एक्स एक्सिस डायरेक्शन वाली, ठीक है, तो you x into time, time कौन सा, देखो आप यहाँ से यहाँ तक जो टाइम लगा है, क्योंकि भाई पॉइंट ऑफ प्रोजेक्शन से लेके, ठीक है, जो आपका टारगेट पॉइंट है उस तक आने में जो टाइम लगा है, वो जो डिस्टेंस कवर की है उस डिस्टेंस को तो हम क्या बोल रहे हैं, हॉरिजॉन्टल रेंज, और वो जो टाइम था उसको हम क्या बोलते थे, टाइम ऑफ फ्लाइट। यानी बॉल कितनी देर हवा में रही है उस टाइम को हम क्या बोलते हैं, टाइम ऑफ फ्लाइट। तो देखो टाइम ऑफ फ्लाइट के केस के लिए, मतलब हमें हॉरिजॉन्टल रेंज के लिए कौन सा टाइम लेना पड़ेगा, टाइम ऑफ फ्लाइट, क्योंकि पॉइंट ऑफ प्रोजेक्शन से लेके यहाँ तक की जो डिस्टेंस है वो किस टाइम को कैलकुलेट करेगा, टाइम ऑफ फ्लाइट को। तो मैं यहाँ जो टाइम लूँगा वो कौन सा लूँगा, time of flight capital T, क्योंकि हॉरिजॉन्टल रेंज एक्वायर करने के लिए मुझे जो टाइम चाहिए वो टाइम कौन सा है, टाइम ऑफ फ्लाइट, क्योंकि ऑब्जेक्ट बिल्कुल जीरो से स्टार्ट हुआ था, ठीक है, और यहाँ एंड में आके गिरा, तो उसने जो डिस्टेंस कवर की है वो कितने टाइम में, वो टाइम कौन सा, ये वाला, ठीक है, यानी टाइम ऑफ फ्लाइट। तो देखो आप टाइम ऑफ फ्लाइट की वैल्यू कितनी बताई थी आपको, two u sine theta by g, और यू एक्स की वैल्यू कितनी बताई थी आपको, यू में यू कॉस ऑफ थीटा, और वाई की आपको क्या बताई थी, यू साइन ऑफ थीटा। तो एक्स डायरेक्शन वाला क्या हो जाएगा, यू कॉस ऑफ थीटा। तो देखो यहाँ से एक फॉर्मूला बनेगा यू इंटू यू, ये क्या हो जाएगा, यू स्क्वायर। अब देखो two sine theta cos theta, तो क्या हो जाएगा, sine two theta by g. तो आपके पास जो एक्स, एक्स को हम क्या बोल रहे हैं, जो डिस्टेंस है, और डिस्टेंस का मतलब ये वाली distance that is horizontal range, तो एक्स को मैं क्या बोल सकता हूँ, हॉरिजॉन्टल रेंज। तो हॉरिजॉन्टल रेंज का फॉर्मूला आ गया u square sine two theta by g, ठीक है। तो आपके पास हॉरिजॉन्टल रेंज का फॉर्मूला आ गया u square sine two theta by g, और टाइम ऑफ फ्लाइट का फॉर्मूला आपके पास निकल के आ गया था two u sine theta by g. Clear है? अब देखो ये तो एक बेसिक सी बात हो गई। अब मुझे आपको एक्सप्लेन करना है कि मैक्सिमम रेंज के लिए एंगल क्या रखना होगा। यानी मैक्सिमम रेंज अगर मुझे रखनी हो, मुझे कोई ऑब्जेक्ट किस एंगल से फेंकूं उसको कि ये बहुत दूर जाके गिरे। तो देखो अगर मैं थीटा 45 रखता हूं तो 45 इंटू टू कितना हो जाएगा 90, और साइन 90 की वैल्यू कितनी होती है 1। यानी साइन 90 के केस में साइन की वैल्यू कैसी होती है मैक्सिमम, इसका मतलब रेंज भी क्या होगा मैक्सिमम। तो कहने का मीनिंग क्या है, अगर मैं थीटा 45 रखूं, इफ थीटा क्या रखूं 45, तो इस केस में जो रेंज होगा वो क्या होगा मैक्सिमम होगा।
क्लियर है? क्योंकि एंगल क्या है, साइन के केस साइन 90 हो जाएगा और साइन 90 कैसी वैल्यू होती है, मैक्सिमम, तो रेंज भी क्या हो जाएगी, मैक्सिमम। तो जितने भी आपके जैवलिन थ्रो वाले होते हैं, भाला जो फेंकते हैं, वो अगर 45 डिग्री पर जो एंगल बनाए वो सबसे ज्यादा दूर उसका भाला जाके गिरेगा। क्लियर है? तो कहने का मतलब क्या है, आपको ज्यादा से ज्यादा रेंज एक्वायर करनी है तो हमेशा आपको एंगल क्या रखना पड़ेगा, 45। तो उस केस में देखो 45 इंटू टू नाइन्टी, साइन नाइन्टी वैल्यू 1, तो मैक्सिमम रेंज का जो फॉर्मूला है, मैक्सिमम रेंज का फॉर्मूला वो क्या निकल के आ जाएगा, U square by G. Clear? ये मैक्सिमम रेंज के लिए यू स्क्वायर बाई जी और किसी एंगल के लिए आपको जो रेंज निकालना है वो क्या है, U square sine two theta by G. Clear? अब देखो एक चीज और, अगर आप किसी ऑब्जेक्ट को आप थीटा और 90 माइनस थीटा से थ्रो कर रहे हो, क्लियर है, यानी ऐसे करके मान के चलो आप थीटा से और एक आप थ्रो कर रहे हो 90 माइनस थीटा से, मान के चलो आपने एंगल 30 से और एक किया 90 माइनस थर्टी सिक्सटी से, तो आपने एक ऑब्जेक्ट 30 से थ्रो किया, एक 60 से थ्रो किया, इसका मतलब ये है कि उन दोनों की रेंज सेम होगी, मतलब सेम दूरी पर जाके गिरेंगे। अगर इसकी रेंज आर वन है इस केस में और इसकी रेंज क्या है आर टू, तो अगर इस केस को फॉलो कर रहे हैं, कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स को फॉलो कर रहे हैं, तो इसका मतलब ये होगा कि रेंज दोनों की क्या होंगी, इक्वल। उनकी हाइट डिफरेंट होंगी क्योंकि एक भाई 30 से फेंका जा रहा है, एक 60 से फेंका जा रहा है, तो हाइट तो दोनों की डिफरेंट होंगी लेकिन रेंज क्या होंगी, सेम। मतलब देखो कुछ ऐसा फिगर है कि मान के लो 30 से फेंका जा रहा है तो उसका फिगर कुछ ऐसा, और 60 से फेंका जा रहा है कुछ फिगर ऐसा। देखो इस केस में हाइट ये है एच वन और इस केस में हाइट एच टू, तो हाइट तो डिफरेंट होंगी लेकिन दोनों की रेंज क्या होगी, बिल्कुल रेंज क्या होगी, सेम। बहुत बहुत इंपॉर्टेंट कंडीशन, अगर आपको रेंज सेम रखना है तो एंगल आपका क्या होना चाहिए, कॉम्प्लीमेंट्री, थीटा और 90 माइनस थीटा। अगर एक 30 है तो दूसरा 60, अगर एक 10 है तो दूसरा 80, 90 माइनस 10 मतलब 80। तो ये वाले केसेस आपको रेंज सेम देंगे, ठीक है। अब देखो, अब मैंने आपको इस लेक्चर के अंदर कवर किया है टाइम ऑफ फ्लाइट, ठीक है, दूसरा हॉरिजॉन्टल रेंज कैलकुलेट करना और बेसिक नॉमेनक्लेचर, बेसिक नेमिंग, ठीक है, जो आपको आना चाहिए इस टॉपिक को सीखने के लिए, ये सब मैंने यहाँ कवर किया है। अब मैं आपको नेक्स्ट लेक्चर के अंदर, इसी की जो नेक्स्ट वीडियो होगी उसके अंदर मैं आपसे कवर करूंगा कि जो मैक्सिमम हाइट है उसकी वैल्यू कितनी होगी, उसका फॉर्मूला क्या निकल के आएगा, और दूसरी चीज यानी ट्रेजेक्टरी इक्वेशन, परवलय इक्वेशन क्या होगी, ये दोनों इंपॉर्टेंट है, वो भी मैं आपको नेक्स्ट लेक्चर के अंदर कवर, कवर करूंगा। और साथ ही साथ आपको इस पर बेस्ड क्वेश्चन भी मैं आपको नेक्स्ट लेक्चर के अंदर लेके आऊंगा, ठीक है। तब तक वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए।